swati maliwal मामले पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का पहली बार बयान आया है। केजरीवाल ने पीटीआई को दिए एक इंटरव्यू में कहा कि मैं इस केस में निष्पक्ष जांच और न्याय चाहता हूं। इस केस के दो वर्जन है। दिल्ली महिला आयोग के पूर्व अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने तेरह मई को सीएम हाउस अरविंद केजरीवाल के आवास पर गई थी। इस दौरान उन्होंने दावा किया कि उनके साथ सीएम के पीए रहे विभव कुमार ने मारपीट की है। स्वाति मालीवाल ने कई और भी आरोप लगाए थे। केजरीवाल ने कहा कि उनकी पत्नी सुनीता को राजनीति में रुचि नहीं है और वह भविष्य में चुनाव नहीं लड़ेंगी। इसके दो दिन बाद पुलिस ने उनका बयान दर्ज किया और इसके आधार पर एफ आई आर दर्ज किया गया। पुलिस ने इसके बाद विभव कुमार को गिरफ्तार भी कर लिया। इस मामले पर भी भाजपा ने बुधवार को दावा किया कि स्वाति मालीवाल से संबंधित मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री आवास से सी सी टी वी फुटेज को गायब होना और विभव कुमार की गिरफ्तारी अरविंद केजरीवाल की संलिप्तता और अपने सहयोगी को बचाने के उनके प्रयासों को दर्शाती है। इस पूरे घटनाक्रम के पीछे भाजपा का हाथ होने के आपके आरोपों को खारिज करते हुए सावंत ने संवाददाताओं से कहा कि मालीवाल केजरीवाल की पुरानी सहयोगी हैं और उन्होंने खुद मुख्यमंत्री आवास पर कुमार के खिलाफ शारीरिक रूप से प्रताड़ित करने को लेकर पुलिस में मामला दर्ज कराया है। लोकसभा चुनाव में अपनी पार्टी के लिए प्रचार करने राष्ट्रीय राजधानी पहुंचे सावंत ने कहा कि हर जगह लोग इस मुद्दे पर केजरीवाल के चुप्पी पर सवाल उठा रहे हैं। उन्होंने आपको दिल्ली विरोधी, महिला विरोधी पार्टी करार देते हुए कहा कि उनकी चुप्पी अपने आप में बहुत कुछ कहती है। त्रिवेदी ने कहा कि केजरीवाल ने दावा किया कि उनकी सरकार शहर के हर हिस्से में सी सी टी वी की व्यापक तैनाती सुनिश्चित करेगी। त्रिवेदी ने मुख्यमंत्री पर कटाक्ष करते हुए कहा कि लेकिन उनके आवास में भी यह सुविधा नहीं है।